What's up guys, Major Gaurav Arya sir की वीडियो है, टाइटल है अब पाकिस्तान की गर्दन पकड़कर जवाब देने का वक्त आ गया है। Doda Encounter के ऊपर सर बात करने वाले हैं। और भाई एक चीज़ और वही वाला मुद्दा रहेगा कि इंडिया को पाकिस्तान, मैं कह रहा हूँ पाकिस्तान के साथ वर्ल्ड कप तक में नहीं खेलना चाहिए, वो तो बस एक सिचुएशन बन जाती है।
वर्ल्ड कप है कोई भी वो नहीं खेलना चाहिए।
और ये जो बातचीत अभी चल रही है चैंपियंस ट्रॉफी इन सब की, दूर दूर तक नहीं जाना चाहिए। और बस वो वर्ल्ड कप में सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि खेलना पड़ता है क्योंकि वो टीम सारी आ गई उस वर्ल्ड कप सीरीज पे, बायलैटरल सीरीज हो या कुछ हो या फिर उस देश में जाना का भी सवाल हो, दूर दूर तक नहीं। देखते सर की वीडियो Chanakya Dialogues चैनल से। 1 2 3
पाकिस्तान हर समय ऐसा करता है कि अभी तक हमने वॉर डिक्लेयर क्यों नहीं करा। ये जो हमारे भाई जा रहे हैं, ठीक है, हमारे भाई वीरगति को प्राप्त हो रहे हैं, ये हमारे हाथ में है ये सब रोकना। ओ यार बंद करो ये सब। आपको, आपको लाइन ऑफ कंट्रोल पार करनी पड़ेगी, आपके पास और कुछ चारा ही नहीं है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे थे Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों बड़ी दुखद खबर है, हाल ही में हमारे चार भाई वीरगति को प्राप्त हो गए, दस राष्ट्रीय राइफल्स के। Captain Brijesh Thapa, Naik D Rajesh, सिपाही बिजेंद्र, सिपाही अजय, चार परिवार, चार परिवार खत्म हो गए दोस्तों। तो दोस्तों इसके पहले मैं आपको आगे ले जाऊं इस वीडियो में और बताऊं कि लोग किस पागलपन में फंसे हुए हैं, क्या लोगों की डिस्कशन में हो रहा है, किसी को फिक्र ही नहीं है यार बॉर्डर पे क्या है, कौन सा सैनिक भाई हमारा वीरगति को प्राप्त हो रहा है, nobody is worried about it. मैंने पिछले महीने तीन बैक टू बैक वीडियो करे थे। ये देखिए पहला वीडियो, तारीख देखिएगा और मैंने क्या बोला ये देखिएगा। बैलेंस बनाने के लिए हम कश्मीर में ना पैंतीस साल से ऑपरेशंस कर रहे हैं, पैंतीस साल से हम लोग ऑपरेशंस कर रहे हैं कश्मीर में।
12 जून।
कितने हजारों आतंकवादी मार दिए राष्ट्रीय राइफल्स ने, अकेले कितने मार दिए, बाकियों ने तो जो मारे मारे। लेकिन कभी हमने बैठ के एक बार सोचा है ये क्यों हो रहा है बार बार, ये क्यों हम लोग आतंकवादी मारते हैं फिर पैदा हो जाते हैं, फिर मारते हैं फिर पैदा हो जाते हैं, फिर मारते हैं फिर पैदा हो जाते हैं, और ये सिलसिला कब रुकेगा? दोस्तों we have been solving the wrong problem. मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं गवर्नमेंट से, बार बार। आज तो मेरे पास प्लेटफॉर्म है, जब मेरे पास प्लेटफॉर्म नहीं था तब मैं बोलता था। मैं कब से चीख रहा हूं, हम लोग गलत प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं। जब तक आप लाइन ऑफ कंट्रोल पार नहीं करेंगे कश्मीर में खून बहता रहेगा। आप लाइन ऑफ कंट्रोल मत पार करिए, अगले पचास साल तक आप ऑपरेशन करते रहिए, पचास साल तक आएंगे, यात्रियों को मारेंगे, फौजियों को मारेंगे, पर्यटकों को मारेंगे, फिर से कश्मीरी पंडितों का जेनोसाइड, ये सारा लूप रिपीट होता रहेगा।
ये और पैदा हो जाएँगे।
दोस्तों दूसरा वीडियो देखिए। ज्यादा कुछ ना बोल के सरकार से सिर्फ एक विनती करता हूं कि अगर हम लोग चाहते हैं या सरकार चाहती है कि वहां पे इंडियंस को बचाएं, तो इंडियंस को आप इंडिया में नहीं बचा सकते।
अगर आपको इंडियंस को बचाना है, अगर हम ये चाहते हैं कि भारत में खून खराबा ना हो, राइट, तो जो आतंकवादियों का नल है, इस नल को जाके बंद करना पड़ेगा।
बंद करना पड़ेगा, ये वीडियो देखी थी हमने।
और ये नल जम्मू और कश्मीर में नहीं है, ये नल लाइन ऑफ कंट्रोल के उस तरफ है।
हम्म।
आपको जाके वहां से नल बंद करना पड़ेगा।
वहां पूरे के पूरे वो चलते हैं,
यहां पे आप कितना पोछा लगाएंगे, कितने वाइपर्स है, वो पानी बहता रहेगा।
कैंप प्रॉपर।
पानी यानी कि आतंकवादी, वो पानी बहता रहेगा, बहता रहेगा।
ऑर्गेनाइजेशन बना रखे हैं।
आप फिर करेंगे, और आप यही कर रहे हैं पैंतीस साल से, पैंतीस साल से आप यही काम कर रहे हैं। वहां से आतंकवादी आते हैं, हम मारते हैं, वहां से आते हैं, सौ मार दिए, दो सौ मार दिए, तीन सौ मार दिए, चार सौ मार दिए, ओ बल्ले बल्ले, ओ बहुत, ओ शाबाश शेरा, व्हाट. वो भेज रहे हैं, वो आगे भी भेजते रहेंगे और भेजते रहेंगे, भेजते रहेंगे, भेजते रहेंगे। और अब दोस्तों तीसरा वीडियो देखिए। मैं आपको बताता हूं, the only way to ensure that Pakistan remains a responsible state is one. दोस्तों बड़ी जिम्मेदारी के साथ मैं बात बोल रहा हूं ये, और मैं चाहता हूं आप लोग कान खोल के सुनाएं। इसमें गलती लश्कर तैयबा की नहीं है, इसमें गलती जैश ए मोहम्मद हिजबुल मुजाहिदीन की नहीं है, इसमें गलती है जनरल आसिम मुनीर की।
दस जून की वीडियो है।
This falls squarely on the table of the Pakistan army.
हम्म, देखी थी वीडियो।
जो कर रहा है, जो ट्रिगर दबा रहा है, वो इंपॉर्टेंट नहीं है।
हम्म। जो
कहाँ से फंडिंग आ रही
किसने पैसे दिए,
करवा रहा है।
है, कैसे
हाँ।
किसने भेजा, किसने ट्रेनिंग दी, किसने इंडोक्ट्रिनेट करा, किसने उसको जिहाद का चूरन खिलाया कि तुम जाओ बेगुनाहों को मार कराओ, पब्लिक स्टेटमेंट देते हैं।
हो रहा है, फंड कहाँ से हो रहा है, हर एक चीज एंडोर्स कर रहे हैं प्रॉपर।
सर इसके पीछे पूरी की पूरी पाकिस्तानी फौज है। ये बात आपको भी पता है, मुझे भी पता है, और जो हमारी एजेंसीज हैं वो आपको बता देंगी या बता चुकी होंगी अभी तक। और सर लश्कर तैयबा ने इसको कबूल कर लिया। टीआरएफ क्या? टीआरएफ इस लश्कर तैयबा। और लश्कर तैयबा कहां बेस्ड है? मुरीद के। मुरीद के कहां है? लाहौर के पास है। लाहौर कहां है? पाकिस्तानी पंजाब में। लश्कर तैयबा कोई कश्मीरी ग्रुप है? नहीं sir, Lashkar Taiba is a Pakistani Punjabi group. Jaish Mohammed कोई कश्मीरी ग्रुप है? No sir, it's a Pakistani Punjabi terror group. और ये दोनों के दोनों पाकिस्तान के अंदर बैठ के काम करते हैं, यहां पे अपने औजार भेजते हैं, हमारे बेगुनाहों का खून बहाते हैं। इनको बहुत जरूरत है सर, इनको डोज मिलनी चाहिए। और मैं तो एक और बात कहता हूं मोदी जी आपसे आज, सर इनकी डोज इनके गुनाहों के हिसाब से नहीं मिलनी चाहिए। ये गुनाह करें ना करें उनको डोज मिलनी चाहिए। ये गुनाह करें ना करें, ये आतंकवाद करें ना करें। प्रधानमंत्री जी मेरी आपसे एक विनती है, स्पेशली इन मोदी 3.0 जो आपने तीसरी बार कल शपथ ली है।
तब की वीडियो है ना उस टाइम।
सर आतंकवादी घटना अगर ट्रेस बैक होती है पाकिस्तान को, भारत में कोई भी टेररिस्ट अटैक पाकिस्तान को ट्रेस बैक होता है sir, the guilty party is General Asim Munir और whoever is the army chief at that point in time, he is the guilty party.
मैं बार बार ये कहता हूं, लोग मुझसे बड़ा डिसएग्री करते हैं कि तुम क्या बोल रहे हो, क्या बोल रहे हो। मैं सही बोल रहा हूं, मैं बिल्कुल एकदम सही बोल रहा हूं। आप इनके आतंकवादी मारते रहेंगे, मारते रहेंगे, ये और पैदा करते रहेंगे। सर इनके पास हजारों लाखों मदरसे हैं पाकिस्तान में, इनके पास हजारों लाखों मदरसे हैं।
हम्म। हाँ। हब है वो पूरा हब।
और एक मदरसा एक साल में अगर एक तालिब भी भेजे, एक स्टूडेंट भी भेजे एक मदरसा, ये अगले सौ साल तक भारत में रोज आतंकवादी भेज सकते हैं हजारों की तादाद में।
हम्म।
यार कभी ना कभी तो सिलसिला रुकेगा ना यार, कभी ना कभी तो हम लोग ये बोलेंगे कि यार इनफ is enough, अब बहुत हो गया, अब बहुत हो गया, इससे ज्यादा हमसे झेला नहीं जाता।
तो वो हो रहा है, वो आके मारते हैं, ये फिर ये बस।
और मुझे एक बात ये समझ में नहीं आती यार, ये समझ में नहीं आती कि कब सरकार को यह समझ में आएगा, भारत की सरकार को, कि ये किस्सा यहां पे 1989 से चल रहा है, फ्रॉम 1989 ऑनवर्ड्स यार।
मेरे को लगा था रियासी वाले का कुछ वो आएगा आपने यहाँ उसका भी ना।
और थक गया मैं इसको एनालाइज करते हुए कि ये है, ये है, ये थिक फोलिएज है, ये यहां पे है, ये मुझे टेक्निकल बात करनी नहीं है यार, मैं परेशान हो गया टेक्निकल बात करते करते। मुझे एक बात समझ में नहीं आती, 1989 से, फ्रॉम 1989 ऑनवर्ड्स अभी तक ऐसा छुटमुट छुटमुट पाकिस्तान हर समय ऐसा करता है, the water must boil at the right temperature, ऐसा कर दो कि ना पानी पूरा उबले, बस सिमर करता रहे हल्का से हल्के, छोटे छोटे बुलबुले आते हैं ना उसमें पानी में, और पानी में उबाल आता रहे बहुत हल्का हल्का, भारी उबाल ना आए, हल्का हल्का, कि भारत वैसे रिएक्ट ना करे।
हम्म, और तुम दो चार दो चार ऐसे भेजते रहते हैं।
और ये सब चीजें मैं पहले बहुत समझा चुका हूं यार कि ये है, इसमें चाइना का फैक्टर।
हाँ।
आज मैं ये सब बातें आपसे नहीं करना चाहता, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है चाइना का फैक्टर होना हो। मैं ये जानना चाहता हूं कि अभी तक हमने वॉर डिक्लेयर क्यों नहीं करा पाकिस्तान पे, इनको ठोका क्यों नहीं अंदर जाके। दोस्तों ये नहीं रुकने वाला, मेरी बात समझो आप लोग,
रियासी पे भी क्वेश्चन करना चाहिए कि क्यों अभी तक
मेरी बात आप समझो, ये नहीं रुकने वाला
प्लानिंग चल रही
कुछ भी नहीं
है।
होगी मे बी
हुआ है।
मुझे फोन आ गए दस पंद्रह, मेजर साहब ये हो गया, मेजर साहब ऐसा हो गया, मेजर साहब क्या करेंगे यार, क्या करेंगे, मैं तो यहां पर नोएडा में बैठा हूं यार।
प्रॉपर तरीके से वो ठिकाने ढूंढ के।
There is a deep sense of frustration. ये जो हमारे भाई जा रहे हैं, ठीक है, हमारे भाई वीरगति को प्राप्त हो रहे हैं, ये हमारे हाथ में है ये सब रोकना। हम लोग क्यों नहीं रोक रहे? This is beyond me. मेरा दिमाग अब इतना काम नहीं कर रहा कि भाई ऐसा क्यों नहीं हो रहा, इसके पीछे क्या। वहां पे पूरे के पूरे जो एरिया है वहां से फौज उठ के लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी कि चीन के साथ जो है एरिया उधर जा चुकी है, इसलिए इनको स्पेस मिल रहा है, इसलिए ये सब कांड कर रहे हैं। अगर फौज होती वहां पे ज्यादा तो वहां पे प्रेशर होता, अब वहां पे प्रेशर नहीं है। अगर प्रेशर नहीं है तो फिर या तो देखिए, अगर आपको फौज को नहीं बुलाना तो आप बोलिए ठीक है, उस एरिया में हम पंद्रह से लेकर पच्चीस बीएसएफ के बटालियन डालेंगे। पंद्रह से लेकर पच्चीस, आज की तारीख में बीएसएफ की बटालियन जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल के आसपास है, और जहां पे लाइन ऑफ कंट्रोल पे है अंडर कमांड इंडियन आर्मी है। लेकिन बीएसएफ के पास तो बहुत मैन पावर है यार, आर्मी के पास भी मैन पावर बहुत है।
तो करिए ना यहां पे, या फिर डालिए बीएसएफ की बटालियन, डालिए आर्मी की बटालियन। आपको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। अगर आप कहते हैं यहां पे आर्मी की बटालियन आप स्पेयर नहीं कर सकते, तो फिर आप सीआरपीएफ से बोलिए एडिशनल कोबरा बटालियन रेज करेंगे, वो वो यहां पे कोबरा बटालियन डालेंगे। आपको देखिए, आपको प्रेशर डालना पड़ेगा उस एरिया में, वरना ये सब काम होता रहेगा। लेकिन ये अंदर वाला मामला है यार, वही सर्प विनाश हो जाएगा, सर्प विनाश, ऑपरेशन सर्प विनाश, फलाना ढिमका। ओ यार बंद करो ये सब, बंद कर दो इसको। आपको आपको लाइन ऑफ कंट्रोल पार करनी पड़ेगी। मैं कह कह के थक गया, कह कह के थक गया। You have to cross the line of control. आपके पास और कुछ चारा ही नहीं है, आपके पास कोई चारा नहीं है। आपको लाइन ऑफ कंट्रोल पार करनी पड़ेगी। आपको पाकिस्तान को वहां मारना पड़ेगा जहां पाकिस्तान की चीखें निकलें, आंख से आंसू निकलें और नाक से उसकी लकीरें खिंच जाएं। आपको करना पड़ेगा। पहले कर चुके हैं, आप सक्षम हैं, आपको पता है कैसे करना है, करते क्यों नहीं है यार। ये हमारे भाई थे, इनके यार, इनके बच्चे, इनके बच्चे अनाथ हो गए यार। किसकी जिम्मेदारी है यार? Who who is responsible for this? एक एक परिवार खत्म हो गया यार, चार परिवार खत्म हो गए। कौन है जिम्मेदार इसका यार? कुछ सोच रहा है दिल्ली में कुछ फर्क पड़ रहा है कि फौजी है, कोई बात नहीं, कल मरता है आज मरे, हमारी तरफ से हमें क्या। अच्छा, क्रिकेट मैच हो रहा है पाकिस्तान में, लोग जाएंगे नहीं जाएंगे, आज इसके बारे में बड़ी चर्चा हो रही है टेलीविजन पे।
पूरी न्यूज़ भरी पड़ी रहती है इसी से ही, इसी से ही, सिर्फ और सिर्फ इसी से।
क्रिकेट मैच, क्रिकेट मैच में नहीं जाएंगे पाकिस्तानी, यहां पे नहीं आएंगे। फिर वो कह रहे हैं हम वर्ल्ड कप इंडिया में होगा तो हम नहीं जाएंगे। यार भाड़ में गई तुम्हारी क्रिकेट यार, अभी तो घिन आने लगी मुझे क्रिकेट के नाम से, साली घिन आने लगी है। हमारे भाइयों के खून के ऊपर तुम लोग क्रिकेट खेलते हो यार, तुम्हें तब शर्म नहीं आती। अच्छा लगा था यार, मैंने कॉन्ग्रेचुलेट करा था जय शाह को, मैंने कॉन्ग्रेचुलेट करा था कि ठीक है आपने मना कर दिया पाकिस्तान, मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, ये खेलना बंद करो, ये सब ये खेलना बंद करो उनके साथ, यूएई में खेल लेंगे,
कोई भी स्पोर्ट नहीं होना चाहिए इनके साथ।
और खाली क्रिकेट नहीं, कोई भी स्पोर्ट्स, कोई भी।
ये बंद करो यार ये ड्रामा। कभी तो शर्म कर लो यार, थोड़ी सी शर्म, खून बह रहा है सरहद पे, खून बह रहा है, थोड़ी सी शर्म कर लो यार, तुम्हारे भाई हैं ये। और ये हर एक बंदे के लिए खून बहा रहा है।
हम्म।
ये इसमें कोई जाति धर्म के हिसाब से नहीं है।
Captain Brijesh Thapa ये विराट कोहली को जानता है क्या? क्या रोहित शर्मा को जानता है कि जय शाह को जानता है या बुमराह को जानता है? ये किसको, ये किसी को नहीं जानता, लेकिन इसने बोला ठीक है यार, इसने अपने अपने परिवार की बलि चढ़ा दी और हमें जानता तक नहीं, और हमें इतनी शर्म नहीं आई कि हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि यार ठीक है कोई बात नहीं, पाकिस्तान नहीं जाएंगे, एक बैकडोर एंट्री ले लेते हैं यार, श्रीलंका में खेल लेंगे, यूएई में खेल लेंगे।
फिर क्या होगा?
उनको तो फंडिंग आ ही रही है
फिर क्या
उनको तो पैसा आ ही रहा है।
ना, फिर पैसा जा ही रहा है। और इतना अगर मेरे को लगता है अगर,
आप टेनिस वाले भी भेज देते हैं वहां पे, आप कबड्डी वाले भी भेज देते हैं, भेज देते हैं ना आप पाकिस्तान।
हाँ वही,
अच्छा यार, आ, क्रिकेट वाले नहीं भेजेंगे, एथलेटिक्स वाले जा सकते हैं।
बहुत गलत चीज़ है।
क्यों जा सकते हैं भाई? वो इंडियंस नहीं है? आप कहते हैं जान का खतरा है, जान का खतरा है वहां पे, यही कहते हो ना पाकिस्तान ना भेजने का आपका सबसे बड़ा कारण यही है कि विराट कोहली।
उनको भी तो है।
तो क्या इसका मतलब जो टेनिस का प्लेयर है उसकी जान जान नहीं है, सिर्फ विराट कोहली की जान? मैं I have a lot of respect for Virat Kohli, I have a lot of respect for Rohit Sharma. मेरी शिकायत उनसे नहीं है, मेरी शिकायत बीसीसीआई से है।
बट ये तो फैक्ट है, ये मैंने भी उसमें वीडियो में बोला था कि मतलब कैसे
शर्म कर लो यार। यहां पे पाकिस्तान टेलीविजन पे पूर्व क्रिकेटर पाकिस्तान के बकवास पूरी यार, बकवास पूरे दिन कि यहां पे बड़े फैन हैं विराट कोहली के, अगर विराट आता तो हम उसको बड़ी इज्जत देते, ये देते, वो देते।
उनको तो मुंह से हगने का काम है। हाँ, उन्हें पाँच दस हजार रुपये मिल जाते हैं ना, वो तो बोलेंगे आके।
मैं आपको एक बात बताता हूं, ये जो शाहिद अफरीदी है ना, शाहिद अफरीदी ने बड़ी छाती ठोक के ये गया था line of control Pakistani army की एक पोस्ट पे, और पाकिस्तानी आर्मी की पोस्ट पे जाके शाहिद अफरीदी ने वहां पे ये कहानी सुनाई थी पाकिस्तानी फौजियों को कि 1947 में जब कबायली आए थे, जब ट्राइब्समैन आए थे कश्मीर के अंदर, उन्होंने रेप करा, उन्होंने मर्डर करा।
हाँ बोला था। हाँ।
इसने छाती ठोक के बोली थी कि इसका दादा भी आया था, शाहिद अफरीदी का दादा आया था। शाहिद अफरीदी के दादा को तमगा मिला है, मेडल मिला है। आपको पता है बारामूला में नन्स का रेप हुआ था, क्रिश्चियन नन्स थी, उनका रेप हुआ।
हम्म।
आपको पता है कितने मासूम लोग मारे गए यहां पे, काट के फेंक दिए गए। ये शाहिद अफरीदी who's very happy. एक है वो दाऊद इब्राहिम का समधी बैठा हुआ है, तोतला एक नंबर का।
हाँ
यार एक बात सोचो यार, ये लोग
जावेद मियाँ ना,
है ना वो।
ये मजाक उड़ा रहे हैं अपने दिल में।
हाँ हाँ,
मैं आपको बता रहा हूं, they are humiliating us, they are insulting us.
समझी है वो उसका।
BCCI तुम्हें समझ में क्यों नहीं आता मूड बुद्धि? इनको क्या फर्क पड़ रहा है? ठीक है आप पाकिस्तान नहीं आए, कहीं और, ये क्यों कर रहे हैं? इनका स्टेट क्यों अलाउ कर रहा है? इनकी फौज क्यों अलाउ कर रही है? मैं आपको बताता हूं इनकी फौज क्यों अलाउ कर रही है। बात सिर्फ पैसे की नहीं है, अगर आपको लगता है पैसे की, ठीक है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए पैसे का मामला है, लेकिन इनकी फौज को तो नहीं मिल रहा ना पैसे।
एडवर्टाइजमेंट से पैसा आएगा इनके पास,
इसमें दो चीजें हैं भाई, आप क्लियरली समझ लेना। एक बात, जब भी ये क्रिकेट मैच से पैसे कमाएंगे, भारत खेलेगा, मैक्सिमम इनकी कमाई होगी और उस कमाई का एक बहुत बड़ा हिस्सा वापस जिहाद जाएगा
हम्म।
वापस जाता है।
जाता ही है, है ही वो तो।
और फिर एक Captain Brijesh Thapa वीरगति को प्राप्त होगा। ये होने वाला है, क्योंकि तुम लोग को अच्छा लगता है बैठ के टीवी के सामने शाहीन अफरीदी बॉलिंग कर रहा है, विराट कोहली बैट, क्योंकि तुम्हारा दिमाग ऐसे चलता है।
सबसे सिंपल और सबसे पैर चट रहा हूं, एक ही चीज है, पाकिस्तान के साथ क्रिकेट होना ही नहीं चाहिए।
Casper
बहुत वीडियोस में हम मीम्स पे रिएक्ट कर देंगे, हम हर एक चीज कर देंगे, लेकिन जब बात आती है कि पाकिस्तान के अंदर जाके खेलने की या पाकिस्तान के साथ कोई बायलैटरल सीरीज के दूर दूर तो बात ही नहीं है, आप नहीं कर सकते यार। उस देश ने आप ये देख लो, महीने नहीं बीतते हैं, हरकत उनकी सामने आपके आ जाती है। अभी आप ये डोडा इंसिडेंट देख लो, रियासी देख लो, आप
अभी देखना रियासी और अभी ये इतना नहीं, एक चीज देखना, वो बहुत सही बोली कि ऐसा नहीं है कि जैसे पहले ये लोग क्या करते थे, जैसे वो मुंबई वाला हो गया बड़े बड़े उसमें उसमें अब क्या है दो चार छोटे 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 मतलब।
अब खुटमुट खुटमुट
और मुझे ये नहीं कि जैसे अगर इतने बड़े वो रोकते हैं, ये वाली चीजें क्यों नहीं रुक पा रही है? और ये इसका तो मुझे अब तक लगा, जैसे अभी मैं कल परसों भी ऐसे मतलब मेरे सामने कुछ आया था तो मैं ये सोची थी कि कब हुआ था, वो रियासी वाला था, उसके बाद 99% जो न्यूज़ है वो ये है कि चैंपियंस ट्रॉफी खेलेंगे, इस पे कोई ये तो ऐसा आया कि
करो न्यूज, पैसा कमा रहे हो न्यूज करो, हम भी मीम्स पे रिएक्ट कर देते हैं, हर एक चीज होती है। लेकिन एक बहुत सोचने और समझने वाली बात यह है कि यहाँ पर हर एक इंडो स्टांस लेना चाहिए।
हम्म।
चैंपियंस ट्रॉफी जैसी चीज हो कोई भी, अरे क्रिकेट को हटाओ साइड में, गवर्नमेंट को इंटरफेयर करना चाहिए। कबड्डी से लेकर कोई भी स्पोर्ट पाकिस्तान में जाके नहीं खेलना है।
हम्म।
अगर कोई वैसी चैंपियनशिप होती है, जैसे कि मतलब जैसे एग्जाम्पल चैंपियंस ट्रॉफी हो गई, इसमें सारे देश खेल रहे हैं और बाउंड कहीं ना कहीं आ जाता है कि आईसीसी के अंडर आ गए सारे देश, तो वो आपस में खेलना है, फिर भी वो हो जाता है क्योंकि आप गवर्निंग बॉडी के अंडर हो। लेकिन पाकिस्तान जाने के लिए तो कबड्डी ये सब क्यों जा रहे हैं, कोई भी नहीं जाएगा यहां पर, क्योंकि पेचीदा मामला बस ये फंस जाता है कि हाइब्रिड मॉडल जो हो गया, अगर इंडिया कहते हैं दुबई में खेलेंगे, कहीं ना कहीं मजबूरी कह लो, क्लॉज कह लो, क्योंकि इंडिया आईसीसी के अंडर आ गई।
हम्म। हम्म।
बायलैटरल सीरीज में तो क्या है कि बोर्ड टू बोर्ड मीटिंग होती है, आईसीसी चैंपियनशिप को करा रहे वो उनकी हो गई।
हम्म।
अब इंडिया बैकआउट कर देगा, इंडिया का कोई लॉस नहीं होगा, लेकिन आईसीसी का भट्टा बैठ जाएगा, क्योंकि क्रिकेट ही इंडिया के नाम पे बेचता है आईसीसी।
तो हाँ। हम्म।
और कोई सीरीज देख के कौन खुश है आज के टाइम पर? इंग्लैंड की सीरीज, ऑस्ट्रेलिया की सीरीज इतनी नहीं देखी जाती,
और मुझे एक चीज बताऊं, ऐसा तो एक बात बताओ, अगर आपके पास इतना पैसा है, बीसीसीआई के पास बहुत है यार, और इतने आपके पास इतना मुझे लगता है पैसा पावर है, तो अगर आप उसको अपने देश के हित में ही नहीं लगा पा रहे हो, आप ये डिसीजन लेने से भी, तो फिर तो वो हो गया हाँ कि नहीं है।
सीधा अब तक आ जाना चाहिए ना, क्लियर कट स्टांस। हमारा स्टांस ये है, जब तक गवर्नमेंट,
ये तो वो हो रहा है कि ऐसे डगमगाने वाला हो रहा है, हाँ ना हाँ ना।
जब तक कि सीधा स्टांस होना चाहिए गवर्नमेंट के रिलेशन जब तक पाकिस्तान के साथ बेकार है, क्रिकेट दूर दूर तक बायलैटरल सीरीज हो या पाकिस्तान में जाना, कोई भी स्पोर्ट हो, कोई भी स्पोर्ट हो, नहीं होना चाहिए यार।
क्रिकेट नहीं कोई भी, not just क्रिकेट, कोई भी। हम्म।
माइंडसेट उनका यार मैं क्या बताऊं, फंडिंग यहां से पैसा लेके, आपको पता है कहने को उनकी आर्मी है, फंडिंग सब कुछ वहां जाता है, दबा के चलता है, शुरुआत से रहा है हमेशा, और ये हमेशा ही होता रहा।
हम्म। हाँ।
अरे ओए कैसे पैर में चढ़, तो उनका ना आप कुछ भी कर लेना, मुंह पे ही ही करेंगे, मानसिकता उनकी कभी चेंज नहीं हो सकती है, ठीक है।
हम्म।
और वो होती ना थोड़ा सा भी गैरत होती इनके देश के अंदर, तो ये दो चार पांच साल में ना रिपोर्ट कार्ड पेश कर, देखो देखो हम आपके यहां पर कोई भी गलत हरकत या उग्रवाद कुछ नहीं हुआ है, ठीक है।
अरे वो नहीं वो कर सकते।
अरे कैंप के कैंप, स्कूल की तरह ऑर्गेनाइजेशन चलाते हैं वहां पर ये।
हम्म।
और अभी जो हुआ है इंसिडेंट, कौन जवाब दे यार, कौन, मतलब आप जवाब देने की बात नहीं कर सकते यहाँ पर। अब हम यहाँ पर आज भी ये डिस्कशन पे बैठ जाते हैं कि चैंपियंस ट्रॉफी मजा आएगा या आ जाएगा, यार क्यों मजा आएगा? आईपीएल देख के मन नहीं भरता, हर एक चीज होती है। मैं बिल्कुल फेवर में नहीं हूँ, दो पर एक परसेंट भी माइनस भी होता है ना वो। और उसने सही कहा कि ये साले पैसा ही हमारा उठा के यूज करते हैं वहां पर। आप अपना पॉइंट भी शेयर कर सकते हो। मिलते हैं वीडियो के साथ।